दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। में देखिए बिहार के सभी पाँच प्रखंडों में होगी कनीय अन्वेषकों की भर्ती। जी देखिए राज्य सरकार ने हर प्रखंड में कनीय क्षेत्रीय अन्वेषकों की नियुक्ति की योजना तैयार कर ली है। इस संबंध में नियुक्ति का प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग को भेजा गया है। वहां से सहमति मिलने के बाद नियुक्ति की अधियाचना कर्मचारी चयन आयोग को भेजी जाएगी। योजना एवं विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुणेश चावला ने बताया कि हम अपने स्तर से तैयारी कर रहे हैं। पिछले दिनों विभाग ने सभी प्रखंडों में एक एक कनीय क्षेत्रीय अन्वेषकों की नियुक्ति का निर्णय लिया था। विभाग के निर्णय के आधार पर ही अर्थ एवं सांख्यिकी निदेशालय के तहत कनीय क्षेत्र अन्वेषकों के सूबे के प्रत्येक प्रखंड में एक एक पद का सृजन किया जाना है। साथ ही आपको बता दें कि मंजूरी के बाद भर्ती परीक्षा बीएसएससी लेगा। बड़ी खबर में देखिए बिहार में दाखिल खारिज की नई व्यवस्था एक मार्च से शुरू। जी देखिए सभी अंचलों में एक मार्च से राजस्व अधिकारी और अंचलाधिकारी दाखिल खारिज के मामले निपटाए जाएंगे। इनके बीच कार्य का बंटवारा हल्का के अंक के आधार पर होगा, यानी कि सम संख्या वाले हलकों का काम राजस्व अधिकारी करेंगे तो विषम संख्या वाले हल्का के दाखिल खारिज का काम अंचल अधिकारी करेंगे। यही नहीं, दाखिल खारिज में फीफो का पालन अनिवार्य कर दिया गया है, अर्थात पहले आए आवेदन का निपटारा पहले करना होगा। वहीं आवेदन का निपटारा क्रम अनुसार करना अनिवार्य होगा। किसी सूरत में यह क्रम नहीं तोड़ा जा सकेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बदलाव करने की वजह की बात करें तो विभाग को कतिपय माध्यम से यह जानकारी मिली थी कि दाखिल खारिज आवेदन का ससमय निष्पादन नहीं हो रहा था। यही नहीं, बिना उचित कारण बताए आवेदन को रद्द भी किया जा रहा था। इसी को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने दाखिल खारिज की व्यवस्था में कई अहम बदलाव किए हैं। इसी कड़ी में विभाग ने कई नई व्यवस्था को लागू करने का निर्णय भी लिया है। मामले का त्वरित निष्पादित हो इसके लिए राजस्व अधिकारी को अंचल अधिकारी की शक्ति दी गई है। देखिए ऑनलाइन हुआ बिहार में राजस्व रिकॉर्ड, दस रुपए में देख सकेंगे जमीन के दस्तावेज। जी हाँ देखिए राज्य में अब महज दस रुपए में ऑनलाइन जमीन के राजस्व अभिलेख प्राप्त कर सकेंगे। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक कुमार मेहता ने सुविधा लॉन्च की है। दस्तावेज को वेबसाइट से डाउनलोड भी किया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब सूबे में महज दस रुपये में ऑनलाइन जमीन के राजस्व अभिलेख प्राप्त कर सकेंगे। बुधवार को राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक कुमार मेहता ने एक समारोह में विधिवत इसकी शुरुआत की है। अब कोई भी किसान या रैयत राजस्व अभिलेखों की डिजिटल हस्ताक्षरित प्रति ए फोर साइज में मात्र दस रुपये में ऑनलाइन भुगतान कर वेबसाइट से डाउनलोड कर सकता है। साथ ही विभाग द्वारा छह माह पूर्व से मानचित्रों की ऑनलाइन उपलब्धता एवं होम डिलीवरी की सुविधा रैयतों की दी जा रही है। राजस्व दस्तावेजों को ऑनलाइन उपलब्ध कराए जाने से किसानों और रैयतों के समय में काफी बचत होगी एवं विभाग के पदाधिकारियों की कार्यप्रणाली में सुधार आएगा।
खबर में देखिए, बिहार के 500 थानों में खुलेगा महिला हेल्प डेस्क, 26 फरवरी को सीएम करेंगे उद्घाटन। जहां देखिए, अब बेहिचक महिलाएं थाने में अपनी समस्याएं रखेगी। बता दें कि 500 थानों में खुलेगा महिला हेल्प डेस्क। बिहार पुलिस सप्ताह का आयोजन किया जा रहा है, जहां 26 फरवरी को सीएम नीतीश कुमार बिहार के 500 थानों में महिला हेल्प डेस्क का उद्घाटन करेंगे। इस पर एडीजी आर मलार बीजी ने बताया कि अब महिलाएं पुलिस में आ रही है, महिलाएं सशक्त हो रही है, जहां महिला सिपाही दूसरे महिलाओं को सशक्त करेगी, जिससे महिलाएं बेहिचक होकर अपनी समस्या को बता सकेगी। जिले में उपलब्ध बल के मुताबिक सभी थानों में इसके लिए एक एक महिला जवान की तैनाती की जाएगी। उन महिला सिपाही का ट्रेनिंग भी करवाया जाएगा, फिर उन्हें कानून के बारे में जानकारी दी जाएगी, जिससे आने वाले पीड़ित महिलाओं की मदद की जा सके। राज्य के हर थाने में महिला हेल्प डेस्क की स्थापना की जा रही है। हर जिला में एक महिला हेल्प डेस्क की स्थापना की गई है। बड़ी खबर में देखिए, अब पहली कक्षा में दाखिले के लिए उम्र सीमा हुआ तय, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने राज्यों को दिया यह निर्देश। जी देखिए, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने सभी राज्यों को निर्देश दिया है और कहा है कि वह नई शिक्षा नीति के तहत पहली कक्षा में एडमिशन लेने के लिए सभी बच्चों की न्यूनतम उम्र छः साल कर दी है। इसको लेकर सभी राज्यों को आदेश भी जारी कर दिया गया है। मंत्रालय की ओर से जारी निर्देश में कहा गया है कि कक्षा एक में एडमिशन की उम्र छः साल तय की जाए। वहाँ इस बात की जानकारी बुधवार यानी 22 फरवरी को अधिकारियों ने दी है। शिक्षा मंत्रालय के आदेश में कहा गया कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत प्रथम चरण में बच्चों की शिक्षा को मजबूत और बेहतर करने के लिए उनकी आयु सीमा बढ़ानी जरूरी है। केंद्र ने राज्यों से पूर्व स्कूली शिक्षा पाठ्यक्रम में दो साल का डिप्लोमा डिजाइन करने और चलाने की प्रक्रिया शुरू करने का भी अनुरोध किया है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के सरकारी मेडिकल कॉलेजों की फीस में तिरपन सौ फीसदी तक की बढ़ोतरी, नीतीश कैबिनेट ने दिया झटका। जी हाँ देखिए, बिहार के सरकारी मेडिकल कॉलेजों में पीजी और सुपर स्पेशलिटी कोर्स की फीस तिरपन सौ फीसदी तक बढ़ गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना स्थित पीएमसीएच और दरभंगा स्थित डीएमसीएच जैसे सबसे पुराने मेडिकल कॉलेजों में तीन साल के पीजी और सुपर स्पेशलिटी कोर्स की फीस महज पाँच सौ रुपये है। अब इसमें तिरपन सौ फीसदी की बढ़ोतरी करके शुल्क को नौ हजार रुपये प्रति वर्ष कर दिया गया है। इसके अलावा पीजी कोर्स में प्रवेश के लिए स्टूडेंट को एक बार चार हजार रुपये की एडमिशन फीस भी चुकानी होगी। वहीं स्टूडेंट से पीजी डिप्लोमा कोर्स में दो हजार रुपये और सुपर स्पेशलिटी कोर्स में पाँच हजार रुपये एडमिशन फीस वसूली जाएगी। अब तक डीएमसीएच में डिप्लोमा और पीजी कोर्स की एडमिशन फीस महज बीस रुपये थी।
खबर में देखिए, बिहार में जल्द ही बंद हो जाएंगे कागजी स्टाम्प, इस दिन से ई स्टाम्प की बिक्री होगी शुरू। जी हाँ देखिए, बिहार में कागजी स्टाम्प बंद हो रही है। नागपुर के प्रेस से कागज पर प्रिंट होकर आने वाले स्टाम्प पेपर की बिक्री बंद हो जाएगी, जिसका सीधा फायदा आम लोगों को मिलेगा। आम लोग अपने जरूरत के अनुसार से स्टाम्प पेपर की खरीद कर सकेंगे, जिसका हिसाब ऑनलाइन रहेगा। वहीं नकली स्टाम्प पेपर की बिक्री पर भी रोक लगेगी। यह सुविधा मद्य निषेध उत्पाद और निबंधन विभाग बनाए जाने वाले नए सॉफ्टवेयर में उपलब्ध कराया जा रहा है। इसलिए अब राज्य में एक अप्रैल से ई स्टाम्प की बिक्री होगी। खबर में देखिए, 28 फरवरी को पेश होगा बिहार का बजट, किसानों और आम लोगों को काफी उम्मीद। जी देखिए, बिहार में आगामी 27 फरवरी से बजट सत्र की शुरुआत होने वाली है। इसको लेकर सारी तैयारी कर ली गई है। इस बार बजट सत्र में प्रश्न उत्तर को लेकर हर तरह की व्यवस्था होगी। दरअसल बिहार का बजट इस वर्ष फरवरी को पेश होने वाला है। इसको लेकर बिहार के राजनेताओं के साथ ही साथ आम लोगों को भी काफी उम्मीद है। खास करके किसान और मध्य वर्गीय परिवार के लोगों को बजट कैसे प्रभावित करेगा, यह जानना अति महत्वपूर्ण होने वाला है। बड़ी खबर में देखिए, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों की आधे सीटों पर सरकारी शुल्क पर पढ़ेंगे विद्यार्थी, नीतीश कुमार कैबिनेट का बड़ा फैसला। जी हाँ देखिए, राज्य के निजी चिकित्सा महाविद्यालयों और डीम्ड विश्वविद्यालयों की 50 प्रतिशत सीटों पर विद्यार्थियों का नामांकन एवं अन्य शुल्क वही होगा जो सूबे के सरकारी चिकित्सा महाविद्यालय के लिए निर्धारित है। चिकित्सा महाविद्यालय में छात्र के नामांकन के समय निर्धारित शुल्क उनके संपूर्ण अध्ययन अवधि के लिए एक समान होगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में इसकी मंजूरी दी गई है। कैबिनेट ने कुल सत्ताईस प्रस्तावों पर मंजूरी दी है। में देखिए, बिहार में अब नहीं चलेगी ऑटो ड्राइवर की मनमानी, सरकार ने बना लिया है प्लान। जी हाँ देखिए, बिहार में जाम की समस्या एक आम समस्या है। इससे निजात को लेकर सरकार कई तरह की योजना बनाते रहती है। इसी बीच अब राजधानी पटना में जाम से लोगों को निजात दिलाने के लिए सभी शहरों में ऑटो का रूट तय करने का निर्णय लिया गया है। इसके लिए परिवहन विभाग ने सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी है, जिसमें किस रूट में कितना जाम है इसका पूरा ब्यौरा रहेगा। मिली जानकारी के मुताबिक तय रूट के अलावा भीड़ भाड़ वाले इलाकों में कुछ घंटों का समय भी तय होगा, ताकि लोगों को सहूलियत हो और जाम भी नहीं लगे, क्योंकि कई शहरों में ऐसे बाजार होते हैं जहाँ बड़ी सवारी गाड़ियां नहीं पहुंच पाती है और आवागमन के लिए बहुत साधन भी नहीं है। ऐसे में उन इलाकों में ऑटो चलाने के लिए समय तय किया जाएगा। अधिकारियों के मुताबिक रिपोर्ट तैयार करने के बाद सभी ऑटो एसोसिएशन के साथ एक बैठक की जाएगी और उनके साथ भी तय रूट को लेकर चर्चा की जाएगी। इसके बाद यहाँ सबसे पहले पटना, गया, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, पूर्णिया व भोजपुर में यह सुविधा शुरू की जाएगी। उसके बाद अन्य जिलों में भी इस नियम को लागू किया जाएगा।
खबर में देखिए, बीपीएससी ने जारी किया एग्जाम कैलेंडर। अड़सठवीं पीटी परीक्षा का रिजल्ट 27 मार्च को और सड़सठवीं मेंस का रिजल्ट भी आएगा इस डेट पर। जहाँ देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग ने परीक्षा का कैलेंडर जारी कर दिया है। इस कैलेंडर के तहत तिरपन तरह के कुल पैंतालीस हजार आठ सौ बिरानवे पदों के लिए नई परीक्षाओं की तिथि जारी की गई है। वहीं आयोग ने असिस्टेंट प्रोफेसर के कई पदों के लिए फाइनल रिजल्ट की तिथि भी घोषित की है। इसके साथ ही अड़सठवीं परीक्षा के रिजल्ट की डेट भी जारी कर दिया गया है। आयोग ने अड़सठवीं पीटी परीक्षा का रिजल्ट 27 मार्च को घोषित कर देने का फैसला किया है। इसके अलावा बीपीएससी के असिस्टेंट प्रोफेसर की प्रारंभिक परीक्षा 28 अप्रैल को होगी। इसके लिए 44 पदों पर आवेदन मांगे गए थे। इसमें अस्सी हजार दो सौ के लगभग आवेदन आए हैं, यानी एक सीट पर लगभग 2000 अभ्यर्थी होंगे। इसके अलावा आयोग के मुताबिक बीपीएससी सड़सठवीं मुख्य परीक्षा का रिजल्ट 14 मई को आएगा। सीडीपीओ मुख्य परीक्षा का रिजल्ट 13 अप्रैल को आएगा। वहीं ऑडिटर की मुख्य परीक्षा का रिजल्ट 18 मार्च को आएगा। खबर में देखिए, कृषि राज्य मंत्री ने कंफर्म किया डेट, पीएम इस दिन जारी करेंगे किसानों के तेरहवीं किस्त का पैसा। जी देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पीएम किसान की तेरहवीं किस्त अगले हफ्ते जारी कर सकते हैं। जो सूचना है उसके अनुसार 27 फरवरी को तेरहवीं किस्त का पैसा जारी हो सकता है। कृषि राज्य मंत्री शोभा करंदलाजे ने इसकी जानकारी दी है। योजना में शामिल किसान रजिस्टर्ड किसान पीएम किसान पोर्टल पर बेनिफिशियरी लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं। वहीं देखिए, कृषि राज्य मंत्री ने कहा कि 27 फरवरी को पीएम मोदी किसानों के लिए 2000 रुपये की किस्त जारी करेंगे। केंद्र सरकार ने पीएम किसान योजना की तेरहवीं किस्त जारी करने के लिए कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा का जन्मदिन चुना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मिशन कर्नाटक के तहत अगले हफ्ते शिवमोगा में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का भी उद्घाटन करेंगे। खबर में देखिए, बिहार में अब आना जाना होगा और आसान, 80 नए रूटों पर चलेगी बसें। जी हाँ देखिए, बिहार में विभिन्न शहरों और कस्बों से आवागमन और आसान होने वाला है। राज्य भर में 80 नए मार्गों पर अब बसों का परिचालन हो सकेगा। इन मार्गों का निर्धारण करके इसकी अधिसूचना परिवहन विभाग ने जारी कर दी है। तय मार्ग पर परिचालन के लिए बसों को परमिट जारी होगा। जिलों की मांग और लोगों की सुविधाओं को देखते हुए राज्य सरकार ने यह निर्णय लिया है। देखिए, नीतीश कुमार का बड़ा तोहफा, एम्स में आने वाले मरीजों के अटेंडेंट को भी मिलेगी यह सुविधा। जी देखिए, बिहार वासियों को जल्द ही एक बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। अब उन्हें अपने इलाज में लाखों खर्च नहीं करने होंगे, न ही अस्पताल में एडमिट होने के बाद रहने सहने की समस्या का सामना करना होगा। अब इन सभी समस्याओं को लेकर बिहार सरकार और स्वास्थ्य विभाग के मंत्री तेजस्वी यादव ने बड़ा फैसला लिया है। दरअसल बिहार के मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव से राज्य के दूर दराज के आकर राजधानी पटना में अस्पतालों में इलाज करवाने वाले मरीजों और उनके परिजनों को बड़ी राहत देने का निर्णय किया है। नीतीश और तेजस्वी ने यह फैसला किया है कि पटना के नामी और काफी भीड़ भाड़ वाला अस्पताल एम्स में मरीजों के परिजनों को ठहरने और अब पहले से और अधिकतर सुविधा दी जाएगी। इसको लेकर उन्होंने राज्य सरकार की तरफ से पच्चीस एकड़ जमीन एम्स को देने का फैसला किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना एम्स में मरीजों के परिजनों के लिए 500 बेड का एक कमरा बनाने का फैसला किया है। इसके लिए पटना एम्स को 25 एकड़ अतिरिक्त जमीन राज्य सरकार की ओर से दी जा रही है। वैसे तो यह अस्पताल केंद्र सरकार के अधीन आता है, लेकिन अब इसको लेकर राज्य सरकार और सीएम नीतीश ने यह फैसला किया है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।